यदि समय रहते आप अपने सपनों को पूरा नहीं करोगे तो आने वाले समय में कोई आपका इस्तेमाल करके अपने सपने पूरा करेगा। साथियों, एक बार फिर से एक नई क्लास में आपका स्वागत है। एक वीडियो एक टॉपिक वाली सीरीज चल रही, वीडियो नंबर है 45। टॉपिक चेंज हो चुका है, आ चुका है अब त्रिकोणमिति में। त्रिकोणमिति में सबसे इंपॉर्टेंट है trigonometry का जो अनुपात वाले मान है, वो जल्दी याद नहीं होते हैं। तो आज ना मैं आपको ऐसा सिस्टम बताऊंगा कि याद नहीं करना पड़ेगा, उनको तुम भूलोगे नहीं, चाह के भी भूला ना सकोगे तुम इन्हें भूल कर भी, समझ रहे हो ना, सपनों में भी याद आते रहेंगे। देखो कैसे, जैसे अगर कहा जाए कि टेन साठ का मान क्या होगा, आपको काफी कंफ्यूजन क्रिएट होगा ना। टेन साठ का मान क्या होगा, वन अपान रूट तीन या फिर रूट तीन, बताओ। इसका जो सही मान होता है वो रूट तीन होता है, ठीक है। साइन नब्बे का मान क्या होता है, वन होता है। क्या होता है, वन। याद कैसे करते हैं आखिर, ये जानते कैसे हैं हम भैया, सब कैसे रटे? रटना नहीं है, सिर्फ समझना है। देखो टेन पैंतालीस जानते हो वन होता है, साइन पैंतालीस वन अपान रूट टू होता है, कॉसेक पैंतालीस है, कॉसेक पैंतालीस का root one upon root two का उल्टा होता है, यानी रूट टू होता है, ठीक है। ये कॉट जीरो है, कॉट जीरो जो है वो टेन जीरो का उल्टा होगा। टेन जीरो क्या होता है, टेन जीरो क्या होता है, sine zero upon cos zero. Sine zero का मान जीरो अपान वन यानी जीरो होता है, तो जीरो का उल्टा जीरो ही होगा। सो फाइनल में ये क्या आएगा बच्चा, इसका जीरो आएगा। लेकिन अब सवाल ये है कि ये सब मालूम कैसे चला, इतना लफड़ा है, ये सब मतलब कैसे याद होगा? याद नहीं करना है, बताता हूँ। देखो एक पेपर में ऐसे बना लो, पहले इधर साइन लिख लो, इधर कोण के मान लिख लो, जीरो तीस पैंतालीस साठ नब्बे, ठीक है। इसके आगे के तो सब हवा में वैसे आ जाएंगे, यही मेन माई बाप है, माई बाप आ गए ना तो इनकी संतानें खुद दौड़ के चले आएंगी। देखो कैसे, नंबर लिख लिया, आप काउंटिंग करिए, zero one two three and four, हो गया first step done. Second step में क्या करोगे बच्चा पार्टी, इन सभी नंबर्स को आप फोर से डिवाइड करना, जो भी आया है फोर से डिवाइड करना सभी को। अगला स्टेप में क्या करोगे भाई साहब, इनका हल कर लो, हल करके इनका कर लेना वर्गमूल। वर्गमूल मतलब थोड़ा गड़बड़ा रहा ना, हम्म, इनको हल कर लो जो कुछ कर पाओ। तो जो जो सरल होने लायक है उनको सरल कर ले रहे हैं, जो नहीं होने लायक है उनको वैसे लिख दे रहे हैं। फाइनल में लास्ट में सबका वर्गमूल हो जाएगा। अभी मैं तुम्हें छोटा करके भी दिखा दूंगा, इसको पूरा दिखेगा, सो don't worry. तो जीरो का वर्गमूल होगा प्यारे जीरो होगा, वन अपान फोर का वर्गमूल वन अपान टू होगा, ठीक है। वन का वर्गमूल वन होगा और टू का वर्गमूल रूट टू होगा, ये ऐसे लिख दिया जाएगा रूट के रूप में।
तीन का वर्गमूल नहीं निकलेगा तो रूट तीन रहेगा, चार का वर्गमूल निकल जाएगा तो दो हो जाएगा। ठीक है? वन का क्या हो जाएगा वन? देखो थोक रेट में सारे मान आ गए, अगर आपने ध्यान दिया होगा तो आधा मिनट के अंदर सब आ गया। बोलो आ गया कि नहीं? एक बार बोलो हाँ यस। आ गया ना भैया? अगर हम बोलें कि भाई साहब साइन ज़ीरो का मान तो ज़ीरो। बोलो दिख रहा है कि नहीं? साइन ज़ीरो का मान ज़ीरो। दिख रहा है ना? अगर साइन तीस का मान बोले तो ए, बोलेंगे क्या है को देखो ना। साइन तीस का मान बोले तो साइन तीस का मान ऐसे आएगा ऐसे फर से ही आ जाएगा। एक बटा दो है ना? कितना मज़ेदार। अगर साइन पैंतालीस का मान बोले तो ये वन अपान रूट टू है ना? और अगर हम बोलूँ कि साइन साठ का मान तो ये ये मिल रहा है ना सब एक में? और साइन नब्बे का मान वन लास्ट में, क्या है वन? किसी को कोई डाउट इसमें? नहीं ना? तो ये तरीका था साइन वाला मान निकालने का। इसी तरीके से प्यारे बच्चों आप कॉस वाला भी निकाल लोगे। इसमें भी क्या करोगे आप? इधर साइड में कॉस लिखना, इधर कोण के मान लिख दो ज़ीरो, तीस, पैंतालीस, साठ, नब्बे। यहाँ भी आपको काउंटिंग करनी है वैसे ही, बशर्ते यहाँ पर आपको उल्टा लिखना है। उधर ज़ीरो से गए थे चार तक, इधर चार से जाना ज़ीरो तक, ठीक है। अगले स्टेप में क्या करोगे बच्चा पार्टी, इन सभी नंबर्स को चार से डिवाइड करोगे। क्या करोगे? चार से डिवाइड करोगे, ठीक है। डिवाइड करके इनको हल कर लो, जो कुछ भी आए। वन आ जाएगा, तीन बटा चार नो चेंजिंग, ये वन अपान टू हो जाएगा, one upon four and zero. अब क्या करोगे भैया, सभी का कर दो वर्गमूल। क्या करोगे? सभी का वर्गमूल कर दो। तो वन का वर्गमूल वन, तीन का वर्गमूल रूट तीन एंड चार का हो जाएगा दो। वन का वर्गमूल वन और दो का रूट दो, वन का वन एंड चार का दो, ज़ीरो का वर्गमूल ज़ीरो। इस तरीके से अगर आप देखो भाई साहब यहाँ पे तो आपको मिलेंगे कॉस ज़ीरो का मान वन, कॉस तीस का मान रूट तीन बटा दो, कॉस पैंतालीस का मान वन अपान रूट दो, ऐसे कॉस साठ का मान और कॉस नब्बे का मान, सारे मान आ गए। पाँच मिनट के अंदर आपने पूरा इतिहास भूगोल सब पढ़ लिया इनका। अब अगर आपको साइन और कॉस का पता हो गया तो आप बाकी के tan, cot, sec, cosec, cot जितने भी हैं इनके घरेलू सब आ जाएँगे। समझ रहे हो ना कि नहीं? अगर आपके दादा परदादा जा करके किसी परिवार से मिलाप कर लें, रिश्ता बना लें, तो आपके भाई बहन आप लोग सब लोग तो खुद रिश्तेदार बन जाओगे, क्यों? क्योंकि आपके पूर्वज खुद रिश्तेदार हो गए। वैसे होता है। ये क्या है, मेन पूर्वज है, यही मुख्य है, सर्वे सर्वा यही मेन होते हैं, साइन कास बस दो ये दो ये मेन होते हैं। क्योंकि जो टेन होता है ना, इन्हें दोनों के पीछे घूमता है, तो साइन कॉस ही मेन होता है। क्योंकि जो टेन थीटा होता है भाई साहब, वो बराबर साइन थीटा और कॉस थीटा के अनुपात के बराबर होता है। तो अगर हमें साइन थीटा कॉस थीटा का मान कोई भी मान पता है तो हम टेन का निकाल सकते हैं। अगर मान लीजिए कि हमें टेन पैंतालीस का मान निकालना है, हमें साइन पैंतालीस का मान पता होना चाहिए और कॉस पैंतालीस का पता होना चाहिए, बस हो गया आंसर फटाफट, रख दो मान, हो गया उत्तर। भाई साहब वन अपान रूट टू होता है इसका, वन अपान रूट टू इसका भी होता है, बराबर वन, है ना, कितना आसान। ऐसे कोई भी आप निकाल सकते हो, ठीक है। तो मुख्य तीन हैं आपके, साइन कॉस टेन, इनके अपोजिट हैं कॉसेक और कॉस का क्या होता है, सेक एंड कॉट ना, ठीक है। धन्यवाद। कुछ भी कहना है तो मुझे बताओ, कमेंट करो और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना। डेली इसका एक सीरीज सुबह पाँच बजे आती है, लेकिन अगर इमरजेंसी में मेरे पास टाइम नहीं होता तो मैं इसका सीरीज जो है दिन में भी एक आध बार दे देता हूँ, एक आध दो वीडियो, ठीक है। चैनल सब्सक्राइब करके रखें। प्रायः वीडियोज रात नौ बजे, सुबह पाँच बजे, सुबह दस बजे, दोपहर दो बजे, शाम सात बजे, इन्हीं सभी समय के बीच होते हैं। ज़्यादातर फिक्स टाइम रात नौ बजे, सुबह पाँच बजे होता है।